नमस्कार दोस्तों, पड़ताल दुनिया भर की में आपका स्वागत है। दुनिया के तीन देशों में चुनाव हुआ, वहां की जनता ने चुना और जो चुनाव है उस पर बहुत चर्चा है। सबसे आखिरी में परिणाम आया ईरान का। ईरान को लेकर अलग-अलग किस्म के दावे थे। 19 मई से वहां पर लगातार निगाह बनी हुई थी कि क्या होगा चुनाव में, उस पर हम चर्चा करेंगे। फिर फ्रांस, फ्रांस ने तो जो उलटफेर किया है, जिस तरह का कयास लगाया जा रहा था वह बिल्कुल उलट गया है। हालांकि अभी भी कौन बनेगा प्रधानमंत्री यह तय होना अभी भी बाकी है, लेकिन एक बात तय हो गई कि जिसके नाम पर जीत का सेहरा बांधा जा रहा था वह अभी तीसरे नंबर पर है। और फिर यूके, ब्रिटेन, वहां पर तकरीबन वही हुआ जिसके बारे में पूर्वानुमान था कि बड़े पैमाने पर कंजर्वेटिव हारेंगे और लेबर जीतेगा। इन तमाम मुद्दों पर हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं Prabir Purkayastha. प्रबीर, आपका बहुत बहुत स्वागत है। हम सबसे पहले बात शुरू करेंगे आपके साथ फ्रांस पर, क्योंकि फ्रांस में जिस तरह से कयास और अनुमान लगाया जा रहा था कि इस बार फ्रांस फार राइट के पक्ष में जाएगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। वामपंथ ने और वामपंथ का जो कोलिशन था उसने बड़े पैमाने पर उसको तीसरे नंबर पर ढकेला। तो फ्रांस की जो यह पूरी की पूरी पॉलिटिकल तस्वीर है, इसे कैसे समझा जाए, क्या गड़बड़ हुआ? वरना लोग तो मान रहे थे कि बस अब तो परिणाम इसी दिशा में जाएंगे।
अब जो बात कह रही थी कि पहले पहले चरण को जो रिजल्ट्स आए थे उससे लगा कि मारीन ले पेन की जो पार्टी है, नेशनल पहले फ्रंट के नाम से जाना जाता था, अब नेशनल रैली कहते हैं, कि वो शायद सबसे बड़ा पार्टी के रूप में निकलेंगे।
रैली जी।
पहला जो चुनाव होता है उसमें आ, क्या कहेंगे कि सब पार्टियों की वोट पड़ती है, जितने तीन फ्रंट मुख्य रूप से बने थे तीनों के अलग अलग वोट पड़े थे। तो इसके बाद दूसरी चरण में देखा जाता है कौन चुना जाएगा, तो उस पर एडजस्टमेंट्स भी होती है, नहीं भी होती है। तो इस बार जो है दूसरे चरण में नेशनल रैली की ये अनुमान था कि वो जैसे पहले चरण में नंबर वन पे है, दूसरे चरण में भी नंबर वन पे पहुंचेंगे और उनका दावा प्राइम मिनिस्टर बनने का ज़्यादा मजबूत होगा। उसके जगह पे सिर्फ दूसरे नंबर पे नहीं, तीसरे नंबर पे आ गए। तो ये दिखाता है कि जो स्ट्रेटेजिक समझ लोगों पार्टियों की थी इसमें कि नेशनल रैली को रोकना है, चाहे मैक्रोन उसको माना ना माना, क्योंकि उनके ज़ुबान से और उसकी जो जो लीडर है उसके ज़ुबान से, जो प्राइम मिनिस्टर है इस वक्त, उनके ज़ुबान से ही आ रहा था कि एक्सट्रीम राइट एक्सट्रीम लेफ्ट बराबर है,
जी। हम दोनों के पास नहीं है, हमें आप चुनिए, हम्म।
हमें आप चुनिए। तो एक अलग सुर गीत गाने की कोशिश कर रहे थे, पर हकीकत है कि लेफ्ट ब्लॉक जो है, जिसमें मेलेंचॉन की सबसे बड़ी पार्टी है इस वक्त, और
Left popular front.
Left left popular front के नाम से जो जाना जाता है, तो और जो दूसरे पार्टीज की एक और एक समावेश थी, ये तीनों जो फॉर्मेशन थे तीनों अलायंस से बनी है। ऐसा नहीं एक छत्र आधिपत्य किसी की उस उन उस अलायंस पे है, कोई बड़ा है कोई छोटा है वो अलग बात है। तो मिडिल जो फॉर्मेशन था वो हकीकत जो है मैक्रॉन की पार्टी की थी, उसकी प्राइम मिनिस्टर भी थी, उनको सबसे ज़्यादा आंकड़े अगर देखें नुकसान पहले चरण में हुआ था, दूसरे चरण में वो नेशनल फ्रंट नेशनल रैली से आगे चले गए और पहले लेफ्ट जो है पहला नंबर पे निकला।
जी। हम्म।
तो मैंने जो कहा इसका दो वजह है कि एक तो है नेशनल रैली को कोई चाहता नहीं है, तो दो जो फॉर्मेशंस थे लेफ्ट और सेंटर की, दोनों ने अपने कैंडिडेट्स विड्रॉ किए थे, जो थर्ड पोजीशन में थे उनको विड्रॉ किए थे ताकि उनके वोट सेकंड पोजीशन में जो है उनके पास जाए। तो ये एक जो अलायंस हुई थी एक हिसाब से, वो इलेक्टोरल एडजस्टमेंट, अलायंस उस हिसाब से नहीं, इलेक्टोरल एडजस्टमेंट जो हुई थी उसमें ये दोनों पार्टियों के फायदा हुआ, साफ है, और इसकी अगुवाई लेफ्ट ने की थी वहाँ पे।
हम्म हम्म।
पर दूसरी बात जो हुई है और वो भी नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए कि वोटिंग परसेंटेज उन जगहों पे बढ़ा बढ़ा है जिन जगहों पे नेशनल रैली की पहले चरण में लगता था कि वो वहाँ शायद निकल जाएंगे, खास तौर से शहरी इलाकों में।
जी जाएंगे। हम्म।
इन इलाकों में बड़े पैमाने पे लोग निकल के वोट दिए हैं और वो जो वोट का मात्रा बढ़ा है वो लगता है राइट विंग के खिलाफ गया है। तो दोनों चीज हुई है कि एक राइट विंग का खतरा देख के आम जनता जो अदरवाइज वोट नहीं करता, जो इन पार्टियों से भी थोड़ा दूरी पे है इस वक्त, वो समझता कि मैक्रॉन की पार्टी और राइट विंग में कितना फर्क है, तो उनको लगा कि जब नेशनल रैली सत्ता में आ सकती है तब उनको लगा कि इसको रोकना चाहिए और इसको किसी हालत में इसको जीतना नहीं चाहिए।
हम्म हम्म। रहते हैं।
तो यूनिटी भी बना एक बात है, पर वोटिंग संख्या जो है वो बढ़ा है।
जी।
और एक बात हमें भूलना नहीं चाहिए कि आज के तारीख पे जो शहरी जनता फ्रांस की है उस पर बाहर के इमिग्रेंट्स काफ़ी है।
हम्म।
जो जो तबका गांव में रहता है, उनके विलेज जो कहेंगे रूरल एरियाज में जो रहता है, वो अभी एक राइट विंग मोड़ उसका है, पर शहरी इलाकों में इन चीज़ों का खास चल नहीं रहा है वहाँ पे।
जी।
और वो साफ वोटिंग परसेंटेज देखे कौन कहाँ जीता अगर देखे तो वो साफ निकल के आती है। और सबसे बड़ी बात हम और आपके लिए ये है कि यूथ वहाँ पे बड़े पैमाने पे दूसरे चरण पे आके वोट दिया है, जो अदरवाइज़
और शायद यही वजह है कि जो लेफ्ट का अलायंस है उसे 182 सीट्स मिली हैं और मैक्रो का जो अलायंस है उसे 168 और मैरीन की जो पार्टी है उसे 143। हालाँकि बढ़ा बहुत है, पिछली बार चुनाव में सिर्फ 89 था। एक चीज इसको लेकर और
लेफ़्ट और राइट दोनों की करीब करीब बराबर ही बढ़त हुई है, इस नंबर ऑफ़ सीट जो बढ़े तो इतना फ़र्क नहीं है कि बढ़ोतरी में।
जी।
लेफ़्ट का भी काफ़ी कम था, नुकसान जो हुआ है मिडिल का मिडिल का, कि हमेशा ही होता है कि जब चुनाव, क्या कहें, राजनीतिक मोड़ पे पहुँचती है, बीच में जो खड़े होते हैं उनका नुकसान ज़्यादा होता है।
हम्म। मिडिल का हुआ है, सेंटर सेंटर सेंट्रिस्ट पार्टी का। और वो भी तब जब इन्होंने चुनाव पहले कराया, क्योंकि ये भी एक बहुत बड़ी बात है कि इस बार उन्होंने ये अंदाज़ा किया कि भाई कुछ साल पहले करा लिया जाए, और बताया जाता है कि उन्हें राइट विंग का जो उभार था वह भी परेशान कर रहा था।
हाँ, वो भी
अब ये तो खैर बाद ही में पता चलेगा, लेकिन ये चुनाव का परिणाम तब है जब चुनाव समय से पहले कराए गए।
देखिए, ये जो फ्रांस में वो राजनीति वहाँ पर काफ़ी डिविजन्स पे चलता है। एक तो है कि पार्टी की उस तरह उस तरह से आ, क्या कहेंगे कंट्रोल नहीं रहता, क्योंकि काफ़ी विभाजित politics है वहाँ पे, तो काफ़ी पहले से ही फ्रैगमेंटेड जो कहेंगे, टुकड़े टुकड़े काफ़ी हो चुके हैं, तो उस तरह से एक पार्टी दो पार्टी के इतना आधिपत्य इस पे नहीं है। इस पे जो मेरे ख्याल से नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए, मैक्रॉन का था कि यूरोपियन पार्लियामेंट में बड़े पैमाने पे वो हार चुके थे, तो उनको लगा कि ये यूरोपियन पार्लियामेंट हुआ है पर फ्रांस के अंदर अगर चुनाव होगा तो हम इसको रोक सकते हैं, पर उनका हालत इतना ख़राब हो जाएगा पहले चरण में, वो उनका आशा नहीं था।
हम्म।
तो अब जो हुआ है कि वो राइट विंग के तो एक हिसाब से रोक तो दिए ही हैं, और दोनों पार्टियां जो टू और थ्री पे थी पहले चरण में, अब जाके वन और टू में आ गए और ये तीसरा नंबर पे चले गए, तो ये तो हुआ है।
हम्म। टू में आ गए।
पर उनकी अगर आशा थी कि लोग सेंटर पे रैली करेंगे, हम इस पे बढ़ जाएंगे, ये नहीं हुआ, बल्कि उल्टा हुआ है।
जी।
लोगों ने कहा कि मैक्रॉन की पॉलिसीज हमें पसंद नहीं है और वो उन्होंने बताया। तो मैक्रॉन कमज़ोर तो हुआ है, इसमें कोई दो राय नहीं है, पर अभी भी मैन्यूवरिंग जो चल रही है उससे एक कोशिश हो रही है कि लेफ्ट से एक सेक्शन को अगर आके मैक्रॉन की जो फॉर्मेशन है उससे अगर मिले, वहाँ भी तीन चार पार्टियां हैं, तो वो अगर मिले तो शायद उनकी बहुमत हो जाए।
जी।
तो ये देखना पड़ेगा क्या होता है। तो एक इंस्टेबिलिटी के दौर पे इस वक्त फ्रांस की कम से कम पार्लियामेंट रहेगी और एक साल तक और चुनाव नहीं करा सकते, तो यही इसी के साथ मैक्रॉन को जिंदा रहना पड़ेगा, चलना पड़ेगा एक और साल।
हम्म। जी। चलना पड़ेगा इसी के साथ।
इसके बाद जो है फिर दोबारा चुनाव करा सकते हैं अगर चाहते हैं।
जी। और अब हम चलें अगर यूनाइटेड किंगडम की तरफ, ब्रिटेन की तरफ, तो दिखाई दे रहा है कि जिस तरह से एक अनुमान लगाया जा रहा था और कंजर्वेटिव और उनके जो रिप्रेजेंटेटिव थे ऋषि सुनक, उन्होंने तकरीबन हार भी मान ली थी। पहले ही बोलने लग गए थे कि भाई आप टोरीज को इतना कम मत कर दीजिए कि वो मजबूत विपक्ष भी ना रह पाए। तो तकरीबन परिणाम वैसा ही रहा जैसा कि अनुमान था, लेकिन वहां पर भी जो दक्षिणपंथी उभार है वह भी साफ दिखाई दे रहा है।
देखिए, दक्षिणपंथी उभार कैसे कहेंगे जब कंजर्वेटिव पार्टी ही दक्षिणपंथी रही है और सबसे राइट विंग कंजर्वेटिव पार्टी रही है, बहुत दशकों के बाद ऐसा देखने को मिल रहा था उस पर।
जी, मैं यहाँ रिफॉर्म यूके की बात कर रही हूँ।
हाँ, अब मैं समझ रहा हूँ, पर रिफॉर्म जो यूके की जो बात आप कर रही है उसके साथ साथ ये भी देखना पड़ेगा कंजर्वेटिव पार्टी के हाल क्या है।
जी। हम्म।
और इसमें जो पहले बोरिस जॉनसन, उसका स्वर और नायक फराज का स्वर में इतना फर्क नहीं था।
हम्म।
लिज ट्रस ने जो किया था अपने दो हफ्ता तीन हफ्ता पार्लियामेंट में प्राइम मिनिस्टर होके, वो एकदम राइट विंग पॉलिसीज इकोनॉमिक्स में था। तो इसीलिए कंजर्वेटिव पार्टी वो कंजर्वेटिव पार्टी नहीं रही जो एक राइट लिबरल पोजीशन लेने की कोशिश करता है। काफ़ी राइट विंग वो खुद चले गए हैं और इसीलिए फराज की जो पोजीशन है उस पर इतना फर्क नज़र नहीं आता इस कंजर्वेटिव पार्टी के अगर कंपेयर करें तो।
हम्म।
तो इसीलिए इसमें गेन जो फराज को हुआ है ही लिए इसीलिए हुआ है कि वो रिफॉर्म का नाम पे वो पहला ब्रेक्सिट का अगुवाई किया था। कंजर्वेटिव पार्टी कभी ब्रेक्सिट के पक्ष में थे, कभी ब्रेक्सिट के खिलाफ थे, तो उनका क्लैरिटी नहीं था वो किधर है, सेंटर पे है, राइट पे है या एक्सट्रीम राइट पे है।
जी।
उनके पार्टीज में ये जो बहस चल रही थी, हम आज के तारीख पे हम ब्रिटेन को कैसे क्या कहेंगे रेलेवेंट कर सकते दुनिया में। हकीकत तो है कि यूनाइटेड किंगडम, ग्रेट ब्रिटेन जो भी कहें, उनकी रेलेवेंस धीरे धीरे कम होती जाएगी दुनिया में।
जी।
तो उनका सिर्फ अहमियत इसीलिए अभी भी है कि लंदन दुनिया के एक बहुत बड़ा फाइनेंशियल सेंटर है। इसीलिए कुछ लोग कहते हैं लंदन के साथ एक द्वीप जुड़ा हुआ है जिसका नाम है ग्रेट ब्रिटेन, ठीक है ना।
ग्रेट ब्रिटेन।
तो वो एक्चुअली फाइनेंशियल सेंटर के वजह से उसका पूछ लो पूछते हैं लोग, क्योंकि बहुत पैसा वहाँ से होता है, वहाँ से दुनिया के बहुत सारे लोग वहाँ पैसा रखते हैं। हम देख ही देख ही सकते हैं कितने बड़े बड़े दुनिया की क्या कहेंगे अपना देश छोड़ के मान हाँ भारत से ही भागे हुए हैं, पैसा लेके भागे हैं, ऐसा नहीं कि खाली हाथ भागे हैं, वहाँ पर जाते हैं।
जी। जो भारत से भी भागे हुए हैं, वो भी भारत वहाँ वहीं पे। हाँ। जी। हम्म।
तो उन सब जो है हॉट मनी की जगह लंदन बना है, सबसे बड़ा फाइनेंशियल सेंटर दुनिया का, जिसमें लोग क्या कहेंगे एक बड़ा अच्छा शब्द है कि द्वीप है कुछ जो कि इस तरह का खजाना लेके लोग जाते हैं, तो ट्रेजर आइलैंड्स। तो इंग्लैंड भी एक ट्रेजर आइलैंड है और इसीलिए कहा कि एक financial centre attach to an island, एक द्वीप से जुड़ा हुआ एक फाइनेंशियल सेंटर लंदन।
हम्म। जी। <laughs> यहाँ पर मैं एक थोड़ा सा डिस्कशन इस पे भी चाहूँगी कि इन दोनों देशों में माइग्रेशन एक बहुत बड़ा मुद्दा था और हमने देखा कि जब लेबर जीतता है तो जो रवांडा प्रोजेक्ट था ऋषि सुनक जी का, उन्होंने कहा सबसे पहले कि इट्स डेड एंड बरिड, जो माइग्रेंट्स को यहाँ से उठाकर वो रवांडा ले जा रहे थे। इसी तरह से फ्रांस में भी जो पूरी दक्षिणपंथी politics है और जो सेंट्रिस्ट पार्टी भी है, वो एक लंबे समय से माइग्रेशन पर बहुत बहुत ज़्यादा एक नफरत वाला माहौल जो बना हुआ था, रिलीजन और रिलीजियस माइनॉरिटीज़ को लेकर बना हुआ था। तो आपको क्या लगता है कि ये जो रिजल्ट है इन दोनों देशों का, ये इन दोनों का भी एक जवाब है इन दोनों मुद्दों पर, खास तौर से माइग्रेशन, रिलीजियस माइनॉरिटी और अनएम्प्लॉयमेंट?
देखिए, अगर आप देखें कि माइनॉरिटीज़ के प्रति के प्रति रवैया क्या है, तो दोनों चीज़ सामने है। एक है कि एक सेक्शन वहाँ पर लेफ्ट के तरफ गया है, कम से कम फ्रांस में। फिलिस्तीन को लेके लेबर पार्टी भी वोट लूज कर चुकी है। अगर वोटिंग फिगर्स देखें तो आप देखेंगे लेबर पार्टी का वोट पहले से आधा परसेंट बढ़ा है। कंजर्वेटिव पार्टी ने वोट लूज किया है नाइक फराज के पार्टी रिफॉर्म यूके पे।
रिफॉर्म यूके को।
तो ये जो ट्रांसफ़र हुआ है, चौदह परसेंट उनकी वोट आया, पहले चार पाँच परसेंट से ज़्यादा नहीं होता था। दस परसेंट शिफ्ट टू पार्टी जो फॉर्मेशन है यूके में रहा है, इस पर दस परसेंट वोट बहुत होती है, पर लेबर पार्टी का वोट बढ़ा नहीं है। ये भी संकेत है कि लेबर की पॉपुलैरिटी उस तरह के नहीं हुई है, कंजर्वेटिव पार्टी की हार हुई है। और इसके पीछे ये भी वजह था कि फिलिस्तीन की जो लड़ाई चल रही है और इन्होंने सर अपने आप को नाइट घोषित कर रहे हैं ना, सर स्टारमर जो है, इन्होंने पैलेस्टाइन के खिलाफ अपना आवाज़ उठाया और पूरी तरह से इसराइल के साथ है।
हम्म।
इसीलिए भी एक सेक्शन उनको वोट नहीं दिया, बल्कि फिलिस्तीन को सपोर्ट करने वाले कैंडिडेट्स को दिया है। जेरेमी कॉर्बिन जो पहले प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं लेबर पार्टी, जिसको एक्चुअली एंटीसेमिटिक के नाम से फिलिस्तीन को समर्थन करने के लिए ही उनके खिलाफ ये कैंपेन हुआ था।
जी।
और दूसरे ऐसे लोग जिन्होंने फिलिस्तीन को सपोर्ट किया था, उन्होंने जीते हैं, पांच लोग जीते हैं, है लेबर पार्टी के, पर टूट के वहां पर गए हैं क्योंकि लेबर पार्टी का जो कंप्लीटली एंटी फिलिस्तीन स्टैंड रहा है उसको समर्थन नहीं करते हैं, इसीलिए उन्होंने लेबर पार्टी के खिलाफ स्टैंड लिया और चुनाव लड़े। तो ये सब देखते हुए यहाँ पर जो असली सवाल है, जो आप कह रहे हैं कि राजनीति किधर जा रहा है, यूरोप पे उस पर कोई खास असर नहीं पड़ने वाला है और अमेरिका का पिछलग्गू है, दुनिया में भी यूके को आजकल कोई पूछता नहीं है। हकीकत तो यह है। सवाल यह है कि यूरोप में फ्रांस की अभी भी चलती है। फ्रांस और जर्मनी यूरोपियन यूनियन के सबसे बड़े सदस्य माने जाते हैं, उनकी इकोनॉमी सबसे बड़ा है वहाँ पर। इसीलिए फ्रांस और जर्मनी की अहमियत इसीलिए है कि यूरोप का भी भी अहमियत दुनिया में है। और जब तक ये लड़ाई यूक्रेन के जैसे लड़ाई चल रहा है, और भी ईस्टर्न यूरोप में और भी जंग तो नहीं है पर टेंशन्स है, तो इन सबको देखते हुए रूस को कैसे कंटेन करेंगे यूरोप को इस्तेमाल करके, खासतौर से अमेरिका का जो विचार है, इसमें फ्रांस जर्मनी में क्या होता है देखने की ज़रूरत है। इंग्लैंड को थोड़े दिन के लिए छोड़ देना चाहिए, यूके को छोड़ देना चाहिए अपने।
तो अब हम चलेंगे ईरान की तरफ भी, क्योंकि ईरान में जिस तरह के नतीजे आए हैं वो भी एक अलग ढंग का संकेत दे रहे हैं। वहां पर जो सुधारवादी नेता माने जाते हैं मसूद पजिश्कियान, अलग अलग ढंग से उनका नाम प्रोनाउंस किया जाता है, और उनकी जो जीत है काफी मार्जिन से जीते हैं, और उनकी जीत इसलिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ऐसे समय हुई है जिस समय 19 मई को हेलीकॉप्टर क्रैश में रईसी की मौत होती है, उसके बाद चुनाव होता है और चुनाव में बड़े पैमाने पे लोग वोट देते हैं और इनका भी मार्जिन जो है करीब 30 लाख का मार्जिन के साथ ये जीतते हैं और कट्टरपंथी नेता सईद जलीली को हराया इन्होंने। ये जो चेंज है, क्योंकि इनको सुधारवादी नेता माना जाता है, पहले की तुलना में थोड़ा प्रोग्रेसिव माना जाता है, सब सापेक्ष शब्द हैं। हिजाब को लेकर भी इनकी चर्चा होती है कि उस तरह के कट्टरपंथी रवैये के पक्ष में नहीं रहे हैं। तो ईरान की यह जीत कैसे, क्योंकि ईरान लगातार निशाने पर है, अमेरिका के भी निशाने पर है, और हम देख रहे हैं कि बगल में युद्ध चल ही रहा है, गजा पर लगातार बमबारी चल रही है इजराइल की।
देखिए, इसका अगर चुनावी रिजल्ट देखना चाहे तो हमें तीन क्या कहेंगे एक्सिस पे देखना चाहिए। एक एक्सिस का इसका असर वेस्ट एशिया पे किस तरह पड़ेगा पड़ेगा मतलब वहां पर सबसे बड़ा कॉन्ट्रडिक्शन इसराइल फिलिस्तीन को लेकर है और इस पे कोई दो राय नहीं है। कोई भी अरब देश हो, पर्शिया ईरान अरब देश नहीं है, फिर भी मिडिल ईस्ट वेस्ट एशिया में है, वहाँ पर कोई दो राय नहीं है कि जनता का समर्थन इस वक्त फिलिस्तीनियों के प्रति है। और सिर्फ यहाँ नहीं, दुनिया के ज़्यादातर मुल्कों में हम देख रहे हैं अभी कि जो पलड़ा जो है इसराइल के खिलाफ भारी हो रहा है। तो ये सिर्फ अमेरिका के अलावा और किसी कोई भी देश पूरी तरह से इसराइल को समर्थन नहीं किया।
बाइडेन हो, ट्रंप हो, उन दोनों को इसराइल के बारे में कोई अलग स्वर नहीं निकल रहा है, एक ही एक ही भाषा में बात कर रहे हैं।
जी।
और इसीलिए वहाँ पर वेस्ट एशिया में अमेरिका के पक्ष में कोई इसराइल के इशू को लेकर नहीं जाएगा। और इसीलिए कंजर्वेटिव कहे या प्रगतिशील कहे, ये संज्ञा ईरान में लगाना संभव है नहीं, ये अलग बात है, क्योंकि इस माप मापदंड से दोनों बराबर निकलेंगे। और अमेरिका के साथ समझौता करने की जो न्यूक्लियर डील थी तो उस चीज का विंडो जो है इस वक्त बंद हो रहा है, क्योंकि ट्रंप लगता है चुनाव जीत के आ जाएगा, खास तौर से बाइडेन अगर विड्रॉ नहीं किया तो।
जी। जीत के आ जाएँगे।
अब तक तो लग रहा है कि बाइडेन विड्रॉ करने का चांस कम है। अगर बाइडेन विड्रॉ नहीं करता, ट्रंप जीतेगा, ट्रंप जीतेगा तो इसराइल के प्रति उसका आस्था उतना ही है जितना बाइडेन का है। इसीलिए कैसे वो इसराइल के साथ कितना दूर तक चलेंगे वो अलग बात है, पर इसराइल के साथ रहेंगे इसमें कोई दो राय नहीं।
और ईरान के साथ न्यूक्लियर डील वाला मसला होगा नहीं,
मसला कोई सवाल नहीं होने का, क्योंकि उसके पीछे सबसे ज़्यादा प्रेशर इसराइल का रहा है, जो बाइडेन पे भी काम करता है। ट्रंप तो खैर उसमें अगुवाई किया था कि हमने ही तो ईरान का न्यूक्लियर डील खत्म कर दिया था, कैंसिल करा, हमने ही तो ये किया था।
कैंसिल कर रहा। हम्म। जी।
पर बाइडेन के पास वक्त था इसको सुधारने का, चांस था कि इसको करे, पर उसको लग रहा था, उनके एडमिनिस्ट्रेशन को लग रहा था ईरान से हम और कंसेशंस ले सकते हैं, वो उनको नहीं मिला, जो ईरान जो देने वाला नहीं था।
हम्म।
तो इसीलिए जो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति की अगर उस परिप्रेक्ष्य में देख परिप्रेक्ष्य में देखेंगे तो मैं नहीं समझता हूँ कि चाहे रीजनल हो चाहे इंटरनेशनल हो, इसमें कोई फर्क पड़ने वाला है, क्योंकि डिटर्मिनिंग निर्णायक जो इशू है इस वक्त वो फिलिस्तीन है।
तो आपका कहना है कि रईसी और पजिशकियान में कोई फर्क नहीं पड़ेगा?
अंदरूनी फर्क पड़ेगा, किस तरह से हिजाब को हैंडल करेंगे, किस तरह से वो दूसरे चीज़ों को हैंडल करेंगे, किस तरह से जो मॉरल पुलिसिंग के ऊपर जो काफ़ी गुस्सा वहाँ पर ख़ास तौर से महिलाओं में है तो उस पर फ़र्क पड़ेगा, यंगस्टर्स में है, तो इन सब चीज़ों को लेके फ़र्क पड़ेगा।
महिलाओं में काफी है, यंगस्टर्स में भी है। हाँ।
और ये फ़र्क पहले भी पड़ा था, जब पहले जो तथाकथित लिबरल्स आए थे उन्होंने भी ये मान लिया था कि ईरान का जो ढांचा है, जहाँ पर एक सुप्रीम लीडर होगा जो देश नहीं चलाएगा पर बताएगा क्या सही है या क्या गलत है, वो रहेगा, तो उसको उसके साथ ही बातचीत करके हम देश को आगे ले जाएंगे। तो वहाँ पर तो उन्होंने मार्गदर्शक मंडल अगर कहे, सुप्रीम लीडर एक मार्गदर्शक करेगा, वो तो मान लिया है।
<laughs>
और उसके दायरे के अंदर ही अपने पॉलिसीज़ करेंगे, इकोनॉमिक पॉलिसीज़ हो या सोशल पॉलिसीज़ हो करेंगे, पर दायरा बधा है। तो यहाँ पर जो आपने कहा मॉरल पुलिसिंग की जो एस्पेक्ट है, इन चीज़ों पे बदलाव होने का संभावना है, क्योंकि 9 परसेंट वोट का फ़र्क बहुत होता है चुनाव में। हम तो जानते हैं कि 9 परसेंट पे कितना फ़र्क पड़ जाता है, इसीलिए बहुत होता है।
जी।
और जो पेजेश्कियान की जीतना, ये भी समझना चाहिए कि सुप्रीम लीडर जो है उनके निगाह में भी कुछ बदलाव ज़रूरी है, नहीं तो उनको चुनाव लड़ने नहीं दिया जाता।
जी।
तो ये चीज़ों को समझना चाहिए कि एक दायरे के अंदर ये रेडिकल हो या लिबरल हो, ये सब बातें कही जाती है, पर दायरा बंधा हुआ है, उस दायरे के अंदर कुछ इधर कुछ उधर, इसकी रुझान के बारे में भी हम बात में ही हम बात कर रहे हैं। बड़ा इशू जो है उस पर कोई ख़ास फ़र्क नज़र नहीं आता मुझे मुझे नहीं लगता कोई ख़ास फ़र्क पड़ेगा। और ख़ास तौर से अमेरिका ईरान के संबंध में सुधार होना, इसराइल के साथ नॉर्मलाइज होना, आज के हालात को देखते होना संभव नहीं है, बिल्कुल संभव नहीं है।
बिल्कुल संभव नहीं है।
ख़ास तौर से जिस politics इस वक्त इसराइल में चल रहा है, जो किसी भी तरह कोई भी कंसेशन देने के लिए तैयार नहीं है, वो मध्य युग में वापस ले जाना चाहते हैं अपने आप को। उनके यहाँ तो जेनोसाइड तो चल ही रहा है, और चल ही रहा है नहीं, दुनिया भी इस वक्त मानने के लिए तैयार है जेनोसाइड हो रहा है।
जेनोसाइड चल ही रहा है, बाकी
यूरोप के ज़्यादातर देश जो पहले कह नहीं सकते थे क्योंकि उनकी पुरानी इतिहास भी यहूदियों के ख़िलाफ़ है, वो भी अब कहने लगे हैं। तो ये थर्ड वर्ल्ड दुनिया, तीसरी दुनिया जो कहते हैं हम, या ग्लोबल साउथ जो कहते हैं, उन्होंने कभी भी इसराइल को समर्थन ही नहीं किया था।
सपोर्ट नहीं किया। हम्म।
तो तो आप देख सकते हैं जब भी इसराइल के बारे में चर्चा हुआ है, यूरोपियन कुछ देश और अमेरिका अपना वीटो और समर्थन देते थे, और कोई देश इनको समर्थन नहीं करते, इक्का दुक्का छोड़ के। तो इसीलिए मैं नहीं समझता हूँ कि इसराइल फिलिस्तीन की इशू ये ईरान तक पहुँचेगा, ये एक्चुअली निर्णय निर्णय होगा फिलिस्तीन और इसराइल में क्या हो रहा है उसको लेके, और वही वही चीज़ अल्टीमेटली इसराइल को ये तो फोर्स करेगा समझौता करने में, ये तो ये नरसंहार चलता रहेगा, कब तक दुनिया इसको सही कि देखने की बात है।
जी। जी।
और ख़तरा इस वक्त इसको बढ़ने की है, क्योंकि ये आग जो गाज़ा में जल रही है उसको इस वक्त लेबनान में भी ट्रांसफ़र करने की कोशिश चल रही है।
ट्रांसफर करने की कोशिश कर रहे। हम्म।
हिजबुल्लाह के ख़िलाफ़ लड़ाई क्लैशेस हो रहे हैं, जिस पैमाने पे हो रहे हैं, पहले कभी नहीं हुआ।
जी।
तो इसीलिए यहाँ एक और एक युद्ध का फ्रंट खोलने की संभावना है। अगर ये खुलेगा तो वेस्ट एशिया की दिशा क्या होगा बताना इस वक्त मुश्किल है, चिंताजनक।
और ज्यादा और ज्यादा चिंताजनक रहेगा। तो फिलहाल ये बात तो तय है प्रबीर कि ये तीन देश, तीन देशों के चुनावी परिणाम एक अलग ढंग का संदेश देश को और अपने अपने देश को और दुनिया को, क्योंकि ग्लोबल politics में क्या असर होता है, उसकी कूटनीति पे क्या असर होता है, ये एक दिलचस्प सीन है, क्योंकि हम सिर्फ और सिर्फ सामान्य तौर पे उसी देश के संदर्भ में वहां के चुनाव परिणाम को देखने के आदी रहे हैं। तो बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए पड़ताल दुनिया भर की और न्यूज़ क्लिक, ताकि दुनिया में जो घटनाएं हो रही हैं उन घटनाओं के पीछे की जो घटनाएं हैं और politics हैं, उन पर हम आपके साथ चर्चा कर सकें। शुक्रिया।